Hello student, my name is Bharti. तो आज हम पढ़ रहे हैं CASH-LESS ECONOMY. ये जो है एबीसी और आरबीडी दोनों की बुक में आपको ये टॉपिक नहीं मिलेगा, लेकिन आपके सिलेबस में है और MGSU के एग्जाम के अंदर इसमें से क्वेश्चन काफ़ी बार आता है। ठीक है, तो चलिए अब पढ़ते हैं हम। CASH-LESS ECONOMY क्या होती है? नगद विहीन अर्थव्यवस्था, जहाँ पे करेंसी नहीं चल रही है लेकिन फिर भी जो है हम ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, फिर भी जो है हम एक्सचेंज कर रहे हैं, चीज़ों का पेमेंट कर रहे हैं, तो वो किस तरह से कर रहे हैं? तो cashless economy is a situation in which the flow of cash within an economy is non-existent and all transactions are done through electronic media channels such as direct debit card and credit cards, electronic clearing systems such as IMPS and NEFT and RTGS. यानी कि CASH-LESS ECONOMY वो हो जाती है जहाँ पे हम कैश का यूज़ नहीं करते, जहाँ पे फ्लो ऑफ कैश नहीं होता इकोनॉमी के अंदर, लेकिन फिर भी जो ट्रांजैक्शन है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स के थ्रू हम कर रहे हैं, जैसे हमारे डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, यानी आपको साथ में आपको जो है कैश ले जाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कैश को कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स जो भी है उसी के थ्रू हम इसका पेमेंट कर रहे हैं। अब इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम जैसे I M P S, NEFT and R T G S, ये जो भी है ये पेमेंट के मोड होते हैं अलग अलग तरीके से। आई एम पी एस हो जाता है इमीडिएट पेमेंट सर्विस, जैसे हम फ़ोन पे के थ्रू करते हैं। ठीक है, नेफ्ट एंड आर टी जी एस में भी क्या होता है, यही ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू पेमेंट को ट्रांसफ़र किया जाता है। ठीक है, सो नगद विहीन अर्थव्यवस्था क्या होती है, जिसमें कैश हमारे पास नहीं होती है लेकिन फिर भी हम सारे ट्रांजैक्शन कर रहे हैं अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के थ्रू, यानी इसमें भौतिक मुद्रा का प्रचलन क्या होता है, बिल्कुल कम होता है, न्यूनतम होता है। ठीक है, अब ये स्टार्ट कहाँ से हुआ था, CASH-LESS ECONOMY स्टार्ट कहाँ से हुई थी? या तो आपको कि 8 नवंबर 2016 के अंदर जब नोटबंदी हुई थी उसके बाद से ये CASH-LESS ECONOMY जो है ये ज़्यादा मतलब चलने लग गई कि फ़ोन पे वगैरह उसके बाद ही ज़्यादा यूज़ होने लगे थे, क्योंकि अचानक से जैसे ही करेंसी ख़त्म हो गई थी, पाँच सौ हज़ार के नोट बंद हो गए थे, तो लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ रही थी पेमेंट करने में। सो तब उसके बाद से CASH-LESS ECONOMY की तरफ जो है ज़्यादा ध्यान दिया गया और इसका जो यूज़ है उसके बाद से ज़्यादा बढ़ा। तो अब हम पढ़ रहे हैं इसके need, scope, importance and advantages. सबसे पहला हमारा आ जाता है कन्वीनियंस। कन्वीनियंस होता है सुविधाजनक, यानी आसानी से आप इसको एक जगह से दूसरी जगह पे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपको इस बार पेमेंट कैसे करना है, कैश के थ्रू नहीं करना है, आपको ऑनलाइन मोड के थ्रू करना है, तो आसानी से हम इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि कैश में क्या होता था, कैश हम लेके जाते थे तो उसके चोरी हो जाने की संभावना होती थी, या नोट के फट जाने की संभावना होती थी, या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती थी कि जिससे हम कैश को कैरी करने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती थी। लेकिन ऑनलाइन मोड के थ्रू हमें कुछ कैरी नहीं करना पड़ता। ठीक है, सीधे जैसे कोई इमरजेंसी हो जाती है और ट्रेवलिंग में जा रहे हैं हम, या फिर कोई हॉस्पिटल में इमरजेंसी है, तो हम इसको ईजी ईजी वे में हम इसका पेमेंट कर सकते हैं। सो ये क्या होता है, बहुत ही सुविधाजनक जो है मेथड होता है। ठीक है, फिर है हमारा डिस्काउंट। सेकंड है हमारा डिस्काउंट। डिस्काउंट में क्या होता है कि इस, ये इसका एडवांटेजेस हो जाता है कि हम जो पेटीएम वगैरह इनके जो ऑप्शन वगैरह यूज़ करते हैं, जैसे हम कैश में पेमेंट करते हैं तो शायद हमें पे बैक ऑफर नहीं मिलता है, लेकिन जब हम ऑनलाइन मोड के थ्रू हम पेमेंट करते हैं तो कैशबैक ऑफर मिलते हैं या डिस्काउंट हमें दिए जाते हैं मोबाइल वॉलेट्स में, या हमें रिवॉर्ड्स पॉइंट दिए जाते हैं। सो इससे क्या होता है, फ़ायदा होता है, ईजी होता है हमारे लिए और हमारे हमें और भी बेनिफिट इसके मिल जाते हैं। सो सेकंड इसका एडवांटेजेस हो गया डिस्काउंट, ठीक है। अब थर्ड हम बात करते हैं ट्रैकिंग एक्सपेंडिचर, यानी अपने खर्चों पर हम निगरानी रख सकते हैं। ऑफलाइन में तो हमें याद नहीं रहता ना कि हमने कहाँ पे क्या खर्च किया था या कहाँ पे आ, हमारा हिसाब, कई बार हिसाब को संभालने में बहुत सारी दिक्कतें आ जाती हैं, लेकिन ट्रैकिंग एक्सपेंडिचर और ऑनलाइन मोड के अंदर हमारे सारे ट्रांजेक्शन क्या रहते हैं, सेव रहते हैं, तो हम कभी भी अपने एक्सपेंडिचर को देख सकते हैं कि हमने इस तारीख को इतने बजे क्या खर्चा किया था, या फिर सो, इसमें क्या आपको बेनिफिट होगा कि जब भी वो आपको टैक्स भरना है तो आप सही सही से टैक्स भर पाओगे, या कोई भी अगर जांच वगैरह होती है तो आप अपने एक्सपेंडिचर आसानी से दिखा सकते हो, ठीक है। सो नंबर फोर्थ पे आता है बजट डिसिप्लिन। जो रिटर्न रिकॉर्ड होते हैं, जैसे हम फ़ोनपे या पेटीएम वगैरह यूज़ होते हैं तो हमारे जो रिकॉर्ड होते हैं वो रिकॉर्ड हो जाते हैं उसके अंदर, ठीक है। जो भी ट्रांजेक्शन होते हैं वो हमारे वहाँ रिकॉर्ड हो जाते हैं। सो अब एक इंसान को पता रहता है कि जब वो इतना खर्च कर रहा है, यहाँ वहाँ खर्च कर रहा है, तो फिर वो क्या करता है, बजट ही बजट जो डिसिप्लिन में कर डिसिप्लिन बनाता है, यानी कि वो सोच समझ के फिर खर्च करता है। तो इसका एक एडवांटेज हमारे लिए क्या हो जाता है कि बजट डिसिप्लिन, यानी हम सोच सोच समझ के खर्चे करने लगते हैं। फिर नंबर फाइव पे आता है लो रिस्क, यानी कम जोखिम। ये क्या होता है कि हम हमारे पास जो कैश होती है उसकी चोरी होने की संभावना होती है या खो जाने की संभावना होती है, बट यहाँ पे हमारे क्या होता है कि अगर हमारा क्रेडिट कार्ड या मोबाइल वॉलेट जो भी है कभी काम नहीं करता या फिर चोरी हो जाता है, तो हम इसको दूर से भी हम क्या कर सकते हैं, अपने क्रेडिट कार्ड को क्या कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमारे कैश कहीं पे खो जाए तो हम उसको वापस प्राप्त नहीं कर सकते, वापस हम उसको नहीं ले सकते। सिक्स नंबर पे आ जाता है स्मॉल गेन्स, यानी छोटी छोटी बचतें। तो अब क्या होता है, कहीं किसी शॉप पे गए, नाइन्टी नाइन का आपको पे करना है, ठीक है, पर पे तो आपको हंड्रेड रुपीज़ करने पड़ेंगे। वो बोलेगा एक रुपये का एक्सचेंज नहीं, तो आप एक रुपये थोड़ा ना मांगने लग जाओगे, तो वहाँ पे हमें छोड़ के आना पड़ता था। लेकिन स्मॉल गेन्स में क्या होगा कि हम जो है एग्जैक्ट वही अमाउंट पे करेंगे जो हमें उस शॉपकीपर ने बताई है या जितना हमारा खर्चा हो रहा है। अगर हमारा खर्चा 91 का हो रहा है तो हम 91 पे करेंगे, हमें कोई भी 95 रुपीज़ या 100 रुपीज़ पे करने की ज़रूरत नहीं होगी। सो, इससे क्या होगा कि स्मॉल गेन्स जो होते हैं ना, जैसे वन रुपीज़ का हो गया, जो भी हमारे बचतें हो जाती हैं वो छोटी छोटी बचतें हमारे पास रहती हैं, हमें एक्स्ट्रा खर्च नहीं करना पड़ता।
सो सेवन्थ नंबर पे हमारा पॉइंट आ जाता है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी का मतलब क्या होता है, पारदर्शिता रहती है, यानी कि हम अपने जो भी ट्रांजैक्शन है उसको ईजीली हम देख सकते हैं, कभी भी कभी भी हम चेक कर सकते हैं कि हमने क्या क्या ट्रांजैक्शन किए हैं। तो clean and more transparency is in business transaction हो, चाहे मनी ट्रांसफ़र हो, किसको हमने कितना दिया है, कितना किससे हमने मनी जो है लिया है, वो सारा हमारा क्या होता है, रिकॉर्ड हमारे पास रहता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है curb the parallel shadow economy. ये सबसे कमाल का पॉइंट है। पैरेलल शेडो इकोनॉमी यानी जिसे ब्लैक इकोनॉमी भी कहा जाता है, समानांतर समानांतर अर्थव्यवस्था इसको हिंदी में कहा जाता है। ये होती क्या है, पैरेलल शेडो इकोनॉमी होती क्या है? देखिए दो तरह की इकोनॉमी जो है, एक नॉर्मल, एक आप लोगों को याद हो, आप लोगों ने ना डोरेमोन का एक एपिसोड देखा होगा जिसके अंदर एक रियल वर्ल्ड होता है, ठीक है, एक रियल वर्ल्ड होता है और एक दूसरा एक और वर्ल्ड होता है जिसके अंदर सेम इसी का डुप्लीकेट, वहाँ पे भी सेम वही लोग होते हैं, वही तरह होता है, मतलब दोनों साथ साथ में दुनिया चलती रहती है एक साथ, ठीक है। ऐसी हमारी इकोनॉमी होती है। एक हमारी इकोनॉमी होती है जो नॉर्मल इकोनॉमी, जिसके अंदर हम मनी का फ्लो जो भी है आरबीआई करता है, वो होती है ये नॉर्मल इकोनॉमी। अब क्या होता है, इस इकोनॉमी में से पैसे निकाल कर ब्लैक मनी के रूप में, मतलब पैरेलल इकोनॉमी चलती रहती है जो ब्लैक मनी के रूप में होती है, ब्लैक इकोनॉमी कहते हैं, जिसका रिकॉर्ड किसी के पास नहीं होता है। सो, इसे ही हम ब्लैक इकोनॉमी बोलते हैं। और इसको इसको अंकुश लगा, इस पर अंकुश लगाना बहुत ज़रूरी होता है, वरना क्या होता है कि हमें रिकॉर्ड नहीं मिल पाता कि हम मनी जो है जितना भी इकोनॉमी के अंदर डाला था वो मनी जा कहाँ रहा है, ठीक है। सो इसलिए इस इकोनॉमी पे अंकुश लगाना बहुत ज़रूरी होता है। तो कैशलेस ट्रांजैक्शन जो होते हैं वो ट्रैकेबल होते हैं और मोर ट्रांसपेरेंट होते हैं, यानी इजीली हम देख सकते हैं कहाँ पे खर्चा गया, कहाँ पे गया। लेकिन जो कैश में होते थे, कैशलेस वाले तो हम ऐसे कर पाते, लेकिन कैश में जो ट्रांजैक्शन होते थे वो हम किसी से जो है पता नहीं कर सकते थे कि किसने कहाँ दिया कहाँ दिया। तो इस वजह से क्या होता था, भ्रष्टाचार काफ़ी ज़्यादा फैलता है, ठीक है, और लोग अपने पास से पैसा जो है कैश के अंदर अपने पास स्टोर करके रख लेते थे। सो इस इकोनॉमी पे अंकुश लगाने के लिए भी CASH-LESS ECONOMY की तरफ जो है हम गए, ठीक है। फिर नाइन्थ नंबर पॉइंट है एफिशिएंसी इन वेलफेयर प्रोग्राम। जो वेलफेयर प्रोग्राम जो गवर्नमेंट चलाती है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा मनी स्पेंड करती है गवर्नमेंट लोगों की भलाई के लिए, लोगों के लिए जो कल्याणकारी कार्यक्रम चलाती है उसमें काफ़ी मनी लगे। लेकिन जो बीच में लोग होते हैं वो भ्रष्टाचारी क्या करते हैं कि लोगों तक वो पैसा पहुंचने नहीं देते, खुद उस पैसे को बीच में से निकाल लेते हैं। सो, इस वजह से क्या होता था कि वेलफेयर प्रोग्राम अच्छे से चल नहीं पाते थे। तो अब क्या हुआ, जब CASH-LESS ECONOMY की तरफ हम गए तो मनी जो है वो सीधे जिसके अकाउंट में हमें ट्रांसफ़र करने हैं उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता था। It will eliminate the role of intermediaries, जो बीच के लोग थे उनको हटा दिया, जो बीच में खा जाते थे पैसों को उनको हटा दिया गया, सीधे जिसको बेनिफिट देना है उसके अकाउंट में वो चला जाएगा। तो एफिशिएंसी आ गई हमारे वेलफेयर प्रोग्राम के अंदर। सो ये सारी need, scope, importance and advantages थे।
अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसके चैलेंजेस पढ़ेंगे। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो comment सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।